मैं अब जब LG साब से मिलने गया भी तीन दिन पहले तो मैंने ये पढ़के सुनाया उनको मैंने का सर सुप्रीम कोट ये कह रहा है कि ते हां सुप्रीम कोट की अपनी राय हो सकती सर अध्यक्ष मौदा इसके बाद मेरे पास कुछ कहने को नहीं बचाता है इतने बड़े समविधानिक पोजिशन के उपर बैठा हुआ व्यक्ति अगर ये कहता है कि सुप्रीम कोट का ओर्डर व्यक्ष की राय हो सकती है मैंने का सार आप जो यह कह रहे हैं यह सुप्रीम कोट का कंटेंट है आप ऐसा नहीं बोल सकते सुप्रीक कोट का आदेश कानून है इस देश का सुप्रीम कोड का आदेश बाइंडिंग है इस देश के ओपर इस देश के हरनागरिक के ओपर बोले नहीं मैं पूले समविधान में लिखा है कि एल जी एडमिनिस्ट्रेटर है एडमिनिस्ट्रेटर का मतलब शासक होता है तो मेरे पास सुप्रीम पाव लिखते हैं हम मुझे ये बताया जाए कि क्या डियो पीटी की गाइड लाइन्स का पालन किया गया यह जिस इनिवर्स्टी में भेज रहो इस इनिवर्स्टी ने और कौन-कौन से कारिकरम कराए इससे क्या अब्जेक्टिव हासिल होगा अरे मैं मुझ्छेमंतर हुग मैंने देख लिया यार सारा मैंने स का इस्षिव अब इनूos साभ को बोला मैंने का सर आप मेरे एड मास्टर थोड़ी हो इतने तो मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा था, फस्ट आया करता था ग्लास में, पहली ग्लास से लेके बार्वी ग्लास तक फस्ट आया, युनिवस्टी टॉपर था, करुक्षेत्रा निवस्टी में टॉप किया था, मैंने फिरे सिक्स पोजीशन थी, मेरे मास्टरों ने आज तक मेरा ह और हेसे ऐसे चेक निहीं किया जैसे हैं स्पेलिंग गलत है है और यह ऐसे क्यों इन लिखा मेरे मेरे मास्ट्रों वह उसे क्या जैसे हैं घुना हख म०्टरियां है:「 चुना हुआ मुख्य मंत्रि हुँ changing Linda के दो क्रोडCal को ने मेरी को चुंके भी जाएवा कि उने उनसे पूछा हुं एक यह मैंने पूछा साब इसक्राइब कर आपको उननने वहले इसक्राब hä्टेय। you don't know how to govern मैंने का LG साब आज आप भी वह भाषा इस्तेमाल करें you bloody daily वाला you don't know how to govern मैंने का सर दिल्ली छोड़ दो हमारे हालात पे हम अपनी दिल्ली चला लेंगे कहते हैं cost benefit analysis कराओ मैंने LG साब से पूछा सर मेरे को वो धारा बता दो समविधान की मैं सारे ये सारे इसर ये जो आज में लेके आए हो ना ये सब लेके गया था मैं LG साब के बाद ये सारी चीज़े लेके गया था मैंने का सर ये आपके सामने रख़ी है अब मेरे को इसमें दिखा दो आपको cost benefit analysis order करने की power किस कानून के तहत है कौन सा कानून सुप्रीम कोड का देश आपको ये power देता है कि आप दिल्ली सरकार के किसी काम की cost benefit मैं कराऊंगा मेरे को जनता नहीं कहा है मैं cost benefit analysis कराऊंगा ये सदन है ये सदन कराएगा इसकी कमीटियां कराएगी ये कमीटियां कराती है ये सौरमिर को बताता है राजेश बताता है सोनना इस सारे बताते है ये cost benefit analysis ये लोग कराएगे आप कौन होते हो cost benefit analysis कराने वाले दिल्ली के अंदर चुनाव हार गए और उसके बाद आप cost benefit analysis आपके पास तो power नहीं है मैंने उनसे पूछा उनके पास कोई जवाब नहीं था फिर मैंने उनसे पूछा मैंने का सरी ये दस elder men कैसे बना दिया आपने ये तो आपके पावर नहीं है तो transfer subject है MCDX तो transfer subject है आपने 10 elder men कैसे बना दिया बोले उस कानून में लिखा है administrator shall appoint 10 elder men तो मैंने उनको ये एक और दूसरा order दिखाया Supreme Court का ये 2019 में आया था Supreme Court में इसमें लिखा है कि जहाँ administrator लिखा होगा वहाँ भी मंत्रियों की चलेगी वहाँ भी मुख्य मंत्री की चलेगी ये लिखा हुआ ये Supreme Court का आदेश मैंने उनको दिखाया मैंने का सर ये लिखा हुआ है कि administrator लिखा है तब भी हमारी चलेगी आपकी नहीं चलेगी तो वो तो Supreme Court को मानती ही नहीं वो तो कहते है Supreme Court की तुराए है उसके बाद एक High Court का order है वो भी मैं लेके गया था और कुछ हो ना हो एल जी साब में मिरको वकील तो अच्छा बना दिया ये 1998 का judgment है O.P. पावा इसमें साफ साफ लिखा है Motor Vehicles Act में डेफिनेशन है Lieutenant Governor Government of Delhi means Lieutenant Governor इसमें लिखा है सारी पावर दिली सरकार की होगी सारी पावर मुख्षमेंटरी की होगी तो अगर Administrator भी लिखा है Lieutenant Governor भी लिखा है LG साफ की पावर नहीं है ये सारा मैंने उनको बताया पर वो तो माने ही नहीं वो तो बोले कि मैं Administrator हूँ फिर मैंने का सर आप आज कल रोज Chief Secretary को और दे देते हो मतलब रोज सवे रोखते हैं अपना Letter Head मंगाते हैं Letter Head में लिखते है Chief Secretary इसको यहां का Chairman बना दो और Chief Secretary को बेचने सैज्थ से के लागो करा देता है हम मूब आके देखते हैं तो क्या हो गया यह तीवी में चल रहा है अख़बार में आ गया इसको लिख देते हैं इसको Elder Man बना दो इसको यहां का यह बना दो इसको ये चल क्या रहा है मैंने LG साब से पुछा मैंने की Chief Secretary को सीधे order कैसे देते हो मुख्य मंत्री मंत्री इनके थूफाइलें क्यों नहीं जाती सीधे Chief Secretary को order देते हो आप किसी भी सब्जक्ट के उपर बोले मैं शासप हूं मैं administrator हूं मैं कोई भी ओर्डर दे सकता हूँ, किसी को भी ओर्डर दे सकता हूँ, ना तो वो सम्विधान मानने को तयार हैं, और ना वो सुप्रीम कोड के ओर्डर मानने को तयार हैं। मैंने उनसे पूछा मैंने का सरिये योगा क्यों बंद करा दिया मुहला क्लिनिक के अंदर चुनाव के MCD चुनाव के नतीजे साथ तारिक को आए थे उसके दो महीने पहले से सारे डाक्टरों की तंखा बंद करा दिये सारे महला क्लिनिक के रेंट बंद करा दिये सारे महला क्लिनिक की बिजली बंद करा दिये बिजली के बिल पेमेंट बंद करा दिये सारे टेस्ट बंद करा दिये मैंने का सरी ये क्यों करा दिये दिल्ली जलबोड की तीन महीने से सारी पेमेंट बंद बड़ी मज़े की बात है कि साथ तारीकों नतीजे आठ तारीकों महला क्लिनिक की सारी पिमेंट हो गई तो नियत खराब थी जलबोड की सारी पिमेंट बंद करा दिया हमारे जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बन रहे थे उनकी कंस्ट्रक्शन रुख गई जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बन रहे थे उनकी कंस्ट्रक्शन रुख गई डी टी सी के अंदर महिलाओं की सुरक्शा के लिए जो बस मार्शल हमने लगा रख थे हैं उनकी तनका तीन महिने से बंद करा दिया